हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने legal चैनल Soch Par Prahaar में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक प्रैक्टिकल अप्रोच पर हम बात करने वाले हैं। आप में से बहुत सारे लोगों के कॉल ऐसे आते हैं कि सर, जब ये केस हमारा चला था उस समय पे सामने वाली पार्टीज का ये कहना था कि भाई हमारी ये आप डिमांड पूरी करो, हम नहीं कर पाए, केस चला एक साल हो गया, दो साल हो गया, अभी सामने वाली पार्टी एक पर्टिकुलर अमाउंट मांग रही है, तो क्या मैं सेटलमेंट कर लूँ या ना करूँ? ये प्रश्न बहुत कॉमन होता है सभी का, क्योंकि ऐसे मामलों में Matrimonial मामलों में 90% यही होता है कि कुछ साल के बाद कॉम्प्रोमाइज पे दोनों पार्टीज परेशान होकर के आ जाती हैं। देखिए, जो क्वेश्चन आप पूछ रहे हैं ये आपको किसी से एक्चुअल में पूछने की जरूरत ही नहीं है, ये आपको खुद डिसाइड करना है। कैसे आप डिसाइड करेंगे उसके लिए हम एक छोटा सा फॉर्मूला यूज कर लेते हैं। देखिए, जब लड़की की तरफ से बहुत सारे केसेज आपके ऊपर आते हैं तो हस्बैंड आखिरी में परेशान होकर के क्या करता है, अपनी तरफ से डाइवोर्स का केस फाइल कर देता है। या कई बार होता है कि हस्बैंड को भी बाहर निकलने की जल्दी होती है तो कई बार वो स्टार्टिंग में भी डाइवोर्स का केस फाइल कर देता है। कई बार कुछ परिस्थितियां ऐसी होती है जिनमें हस्बैंड को डाइवोर्स का केस स्टार्टिंग में फाइल करना ही पड़ता है। तो दोस्तों, कई सारी चीजें हो सकती है। अब देखो, जब आपकी पत्नी है या फिर हो सकता है आपके बच्चे भी और आप डाइवोर्स मांग रहे हैं कोर्ट से, तो आपको फ्री ऑफ द कॉस्ट कभी भी डाइवोर्स कोर्ट नहीं देगा, क्योंकि लड़की अपनी तरफ से वो एलिमनी क्लेम करेगी और जो वो एलिमनी क्लेम करेगी वो एलिमनी आपकी इनकम के आधार पर दिया जाएगा। यानी कि आप मान लो कि डाइवोर्स का केस आपने पांच साल लड़ा और पांच साल के बाद आपने एक पर्टिकुलर एलिमनी दी, यानी पांच साल केस लड़ने के बाद भी आपने पैसा दिया और वहीं पे एक साल के बाद आपसे कुछ पर्टिकुलर अमाउंट मांगी जा रही है। अब बात आई क्वांटम पे कि क्वांटम कैसे तय हो। देखिए, एक उदाहरण पकड़ लेते हैं। आपकी सैलरी है मान लो एक लाख रुपए, आपकी एक पत्नी है और एक बच्चा है। अब अगर कोई भी कोर्ट इसमें मंथली मेंटेनेंस बांधेगा तो लगभग लगभग तीस हजार रुपये महीना आपका मंथली मेंटेनेंस इजीली बन जाएगा। और ये भी हो सकता है कि डीवी एक्ट लगा हुआ हो तो उसमें रेसिडेंशियल राइट के लिए भी कुछ अमाउंट अलग से बन जाए, लेकिन मिनिमम से मिनिमम तीस हजार रुपये महीना तो आप पकड़ के चलो। अब तीस हजार रुपये महीने के हिसाब से आप देखो कि ईयरली आपने कितना पैसा दे दिया, तीन लाख साठ हजार रुपये। और अगर आपकी तरफ से डाइवोर्स का केस डला हुआ है, चाहे वो तीन साल बाद फाइनल हो या चार साल बाद या पांच साल के बाद, उसमें जो एलिमनी ग्रांट होगी वो कितनी होगी। जनरल फॉर्मूला ये होता है कि किसी भी केस में जो आप मेंटेनेंस पे कर रहे हैं उस पर्टिकुलर मेंटेनेंस का, उस पर्टिकुलर ईयरली मेंटेनेंस का दस गुना, यानी तीन लाख साठ हजार रुपये आप ईयरली दे रहे हैं तो दस साल का हो गया छत्तीस लाख रुपए। यानी कि कोर्ट ने जो आपका एलिमनी तय करना मोटा मोटा कह सकते हैं थर्टी टू थर्टी सिक्स लाख के अराउंड हो सकता है। अब आप अंदाजा लगाओ कि आपसे जो अमाउंट क्लेम की जा रही है वो कितनी है। अब मान लो हो सकता है लड़की वाले आपसे क्लेम कर रहे हैं ट्वेंटी लाख, और ऐसे में आपको पता है कि पांच साल मुकदमा लड़ने के बाद भी आपको 25, 30, 35 लाख रुपए पे करने पड़ सकते हैं और मंथली तब तक आप देते ही रहोगे। और मंथली कितना जा रहा है? तीस हजार, यानी ईयरली तीन लाख साठ हजार आप वैसे ही दे रहे हो। यानी अगर आप पांच साल भी मुकदमे को चलाते हो तो पांच साल में सत्रह अठारह लाख रुपए तो आपने मेंटेनेंस के नाम पे दे दिए। उसके बाद जो परमानेंट एलिमनी आपके ऊपर ग्रांट हुई वो, उसके बाद जितने भी आपके केस चल रहे थे उन सबका litigation expenses, make calculation and then decide. तो यानी आप देखेंगे कि ये अमाउंट बहुत ज्यादा ऊपर चला गया। और वहीं अगर मीन वाइल परेशान होकर के उनकी तरफ से कोई ऑफर आता है और वो निगोशिएट करके बीस लाख रुपए तक इस परिस्थिति में जहां लड़के की सैलरी एक लाख रुपए बैठता है, तो समझदारी इसमें कि कर लेना चाहिए, क्योंकि आप कितना ही फाइट करोगे मेंटेनेंस तो आप इग्नोर कर नहीं सकते अनटिल एंड अनलेस लड़की खुद काम करती है तो, तो फिर बिल्कुल भी सेटलमेंट नहीं करना चाहिए अगर उसकी इनकम ऑन रिकॉर्ड है। लेकिन दोस्तों अगर उसकी इनकम ऑन रिकॉर्ड नहीं है, वो एक्चुअल में कुछ काम नहीं करती है, आपका बच्चा भी है, बच्चे का मेंटेनेंस कभी इग्नोर नहीं होगा, वाइफ का मेंटेनेंस कभी इग्नोर नहीं होगा, कुछ ना कुछ मेंटेनेंस आप पे बनना ही है। अब आप ये हिसाब लगाओ कि आपकी इनकम के अकॉर्डिंग कितना मेंटेनेंस बनना है, ईयरली कितना बैठता है और एलिमनी कितनी बैठती है, एंड then आप डिसाइड करो कि आपको सेटलमेंट करना है या नहीं करना है। इम्प्रैक्टिकल बोल के नहीं मैं तो एक पैसा भी नहीं दूंगा, मैं तो लड़ूंगा, ये वो, वो सब इम्प्रैक्टिकल चीजें हैं एक हद तक, और परिस्थितियों के अकॉर्डिंग तो वो चीजें ठीक हैं, लेकिन जहां पर क्लियर कट परिस्थितियां होती हैं कि आप पैसे से बच नहीं सकते, वहां आपको अंदाजा लगाना चाहिए कहां तक सही है। सेकेंडली इसमें एक और चीज होती है, लाइक आपकी पत्नी बीस लाख पर आ गई, आपकी इनकम एक लाख है, आपको भी पता है कि बीस लाख रुपए मैं दे दूंगा तो मेरा कोई नुकसान नहीं है, लेकिन आफ्टर दिस, इसके बाद भी आप थोड़ा वेट कर सकते हो, क्योंकि जब आपको उनकी तरफ से ऑफर आया इट मीन्स वो चाहते हैं इसको निपटाना। थोड़ा सा आप वेट करोगे, हो सकता है वो बीस लाख भी पंद्रह लाख पे पहुंच जाए और आप उसमें निगोशिएट भी कर सकते हो और आप इससे स्मूथली बाहर आ सकते हो। ऐसे जितने भी वीडियो बनाए जाते हैं इनमें मैं देखता हूं बाद में इस तरह के कमेंट आते हैं कि सर क्यों देना, एक पैसा भी क्यों देना। यू आर लॉजिकली राइट, मैं समझ सकता हूं, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन जो आप कह रहे हैं वो प्रैक्टिकल नहीं है, बस इतनी सी बात है। जो है मैं आपको बता रहा हूं वो प्रैक्टिकल है। अगर आप उसे नहीं मानोगे और लास्ट में आप कैलकुलेशन मारोगे कि पंद्रह लाख में बीस लाख में मेरी जान छूट रही थी, लेकिन अभी पांच साल हो गए मुकदमे लड़ते लड़ते पचास लाख रुपए लग चुका है, तो ये कोई समझदारी नहीं हुई। अब देखो हमारे ऐसे काफ़ी केस रहे जहाँ लड़के की इनकम सत्तर अस्सी हज़ार रुपये की रेंज में थी, पंद्रह हज़ार रुपये महीना मेंटेनेंस बंधा, यानी एक लाख अस्सी हज़ार रुपये वाइफ के पास जा ही रहा है, पाँच साल मुकदमा चल गया, नौ दस लाख तो वही चले गए। उसके बाद आदमी अपनी बेल कराता है और भी तमाम प्रकार के खर्चे आते हैं, जो लोग केस लड़ रहे हैं उन्हें पता है कई लाख रुपए केस लड़ने में चले जाते हैं। तो इससे ज़्यादा बेहतर ये नहीं था कि उस मामले में अगर लड़की स्टार्टिंग में दस लाख मांग रही थी तो उसको दस लाख रुपए दे के खत्म करते हैं। कितना नुकसान कर लिया अपना, चार पाँच साल भी खराब कर लिए, मेंटेनेंस के नाम पे नौ लाख रुपए भी दे दिए, और अभी भी जब डाइवोर्स होगा तो उसमें एलिमनी बंधेगी। लेकिन बात वही है, जब क्लियर कट किसी को बताया जाता है तो उसको लगता है यार क्यों दे पैसे, हम तो नहीं देते। लेकिन बाद में जब सर पे पड़ती है फिर देना पड़ता है, फिर आदमी को लगता है यार काश मैं प्रैक्टिकल रहा होता। बहुत से मामले ऐसे हमारे पास आते हैं जहाँ मैं देखता हूँ कि लड़का स्टार्टिंग में कहता है मैं तो एक रुपये भी नहीं दूंगा, मैं तो लड़ने भी नहीं आ रहा है, कर लो मेरा जो करना है। लेकिन जब कोर्ट से वारंट जाते हैं, समन जाते हैं, लड़ने भी आता है, सारी डेट पे भी आता है, पैसे भी देता है। क्यों? क्योंकि अब अपनी मजबूरी बन गई। तो इसलिए दोस्तों पहले से आप वो चीज़ देखो ना जो धरातल पर हो।
केवल ऊपर ऊपर उड़ना वो ठीक बात नहीं है। हम आपको मोटिवेट कर सकते हैं, लेकिन ओवर मोटिवेट नहीं कर सकते कि जो चीज़ें हो नहीं सकती उसके लिए हम आपको यहाँ मोटिवेट करने बैठ जाएं। आप मोटिवेट तो हो जाओगे, लेकिन जब आप कोर्ट जाओगे तो आपको पता चलेगा यहाँ तो सब कुछ अलग है, वैसा बिल्कुल भी नहीं है जैसा हमने वीडियो में देखा था। तो फिर ऐसे में वीडियो का जो मकसद है वो खत्म हो गया, बेकार हो गया, फिर तो आपको कुछ मिला ही नहीं वीडियो से, आप तो केवल मिसगाइड ही वो उल्टा। इसलिए दोस्तों वीडियो का मकसद है सही चीज़ आप तक पहुंचानी, और सही चीज़ जहां आपके लिए पॉजिटिव है बताया जाएगा ये चीज़ आपके लिए पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, ये प्रैक्टिकल है, ये इम्प्रैक्टिकल है। अब इसके बाद आपके हाथ में है कि आप क्या स्टेप लेते हैं। चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूं जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा था आप उसे पॉजिटिवली लेंगे और समझेंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.